स्वागत है आपका terrace Gardeners पे। दोस्तों, आज की इस video में मैं Chilliplant के ऊपर बात करने वाला हूं, लेकिन आगे चलने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं gardening related videos upload करता रहता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये है मेरा Chilliplant जिसे मैंने सीड से जर्मिनेट किया था और ये जो है ये इसकी मदर प्लांट है। देखिए आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने इसमें कुछ फ्रूट्स को एज it is छोड़ दिया था और वेट कर किया था कि ये ड्राई हो जाए। उसके बाद मैंने इन्हीं के सीड्स को यूज़ करके कुछ नए जो है वो सीडलिंग्स तैयार किए और ये तीन जो है वो नए प्लांट्स जो है मैंने यहाँ पर उपजाकर जो है ये 24 इंचेस के ग्रो बैग में जो मुझे सबसे ज़्यादा हेल्दी तीन प्लांट्स लगे उन्हें मैंने यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया था। ये देखिए दोस्तों, ये प्लांट ने कितनी ग्रोथ ले ली है और इसमें फ्लावर्स भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। और ये देखिए किस तरह से मैंने इसे बुशी बनाया है। मेरे इस वाले पुराने जो प्लांट्स में भी ये जो है दोस्तों अभी तक फ्लावर्स आ ही रहे हैं और इसकी जो एज है दोस्तों ये लगभग दो साल हो चुकी है, फिर भी ये फ्लावरिंग दे रहा है। लेकिन दोस्तों अभी इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम ये है कि इसमें फ्लावरिंग तो आ रही है लेकिन वो फ्रूट में कन्वर्ट नहीं हो पा रही है। ये देखिए दोस्तों, तीन प्लांट्स में मुझे अभी सिर्फ एक ये चिली दिखा है। ये देखिए किस तरीके से जो है वो फ्लावर्स जो है इसके दोस्तों वो ज़मीन पे ड्रॉप हो जा रहे हैं। देखिए इसमें बहुत ही हेवी फ्लावरिंग होने के बावजूद भी सारे फ्लावर्स जो हैं वो देखिए किस तरीके से ड्रॉप हो जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ भी पड़े हैं, यहाँ वहाँ सारे फ्लावर्स गिरे पड़े हैं। और पुराने वाले प्लांट्स में भी अभी यही हाल है दोस्तों, सारे फ्लावर्स जो हैं वो ड्रॉप बिना फ्रूट में कन्वर्ट हुए ड्रॉप हो जाते हैं। देखिए दोस्तों, इनके कई सारे कारण हो सकते हैं। मिर्ची जो है एक हेवी फीडर प्लांट कंसीडर किया जाता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग होती है और ये बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में फ्रूट प्रोड्यूस करता है, जिस वजह से इसकी जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है। तो हमें ध्यान देना होता है इसकी सॉइल का। हालांकि सॉइल प्रिपरेशन पे मेरा एक ऑलरेडी video है कि मैं किस तरीके से जो है सॉइल को प्रिपेयर करता हूँ। अगर आपने नहीं देखा वो video तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में दे देता हूँ, ज़रूर देखिए। तो दोस्तों मैं बात कर रहा था मिर्ची के न्यूट्रिशनल वैल्यू के बारे में। देखिए दोस्तों, अगर आपने मिट्टी बहुत अच्छी बनाई है, आप टाइम टू टाइम इन्हें फर्टिलाइज़ करते रहते हैं और आप इन्हें प्रोटेक्ट करते हैं सभी तरह के इंसेक्ट से और इंसेक्ट पेस्ट अटैक से, तो दोस्तों एक ही रीज़न बचता है फ्लावर का फ्रूट्स में कन्वर्ट ना होने का, वो है पॉलिनेशन। पिछली बार दोस्तों मेरे इस पुराने प्लांट पे बहुत ज़्यादा हेवी फ्रूटिंग हुई थी। मैं उसका जो है पिक्चर आपको इंसेट में दिखा रहा हूँ, लेकिन उस समय और इस समय में फ़र्क ये है दोस्तों कि वो स्प्रिंग सीज़न था और उस समय मेरे टेरेस पे बहुत सारे स्प्रिंग वाले जो फ्लावर्स होते हैं, जैसे nasturtium, cosmos, petunia, marigold, ranunculus, गुलदावदी आदि बहुत सारे प्लांट हुआ करते थे, जिस वजह से ये जो है मेरा जो पूरा टेरेस था वो हब बना हुआ था बीज़ का और बटरफ्लाइज़ का। तो पॉलिनेशन दोस्तों एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि बीज़ और बटरफ्लाइज या फिर अदर इंसेक्ट के द्वारा किया जाता है। देखिए दोस्तों, पॉलिनेशन के लिए मैं आपको एक प्लांट पिक करके मैं थोड़ा दिखाना चाहूँगा नज़दीक से। ये देखिए दोस्तों, इसमें जो ऊपर में वाइट कलर का है इसे स्टिग्मा बोलते हैं। जो आप देख सकते हैं छोटा सा वाइट कलर का जो है स्टिग्मा बोलते हैं। और जो साइड साइड में ग्रीन ग्रीन है वो एंथर है। एंथर दोस्तों मेल पार्ट होता है और स्टिग्मा जो है वो फीमेल पार्ट होता है। हमें क्या करना होता है दोस्तों, एंथर से पॉलिन्स लेकर स्टिग्मा के ऊपर लगा देना होता है। स्टिग्मा जो कि इसकी ओवरी से जुड़ी होती है, जिसके बाद इसमें फ्रूट की फॉर्मेशन होती है। ये देखिए, इस तरीके से मैं एक ईयरबड का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहें तो स्मॉल पेंटिंग ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इस पूरे प्रोसेस को Hand Pollination कहते हैं। बीज़ या फिर बटरफ्लाइज या फिर अदर इंसेक्ट की कमी हो अगर, तो फिर हम Hand Pollination यूज़ करते हैं। तो मैंने आज सोचा कि आज एक बार Hand Pollination करके देखते हैं, उसके बाद इसमें कैसा रिज़ल्ट आता है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो आपको करना यह है दोस्तों कि फ़्लावर्स को तोड़ना नहीं है, फ़्लावर्स को एज it is plant में ही रहने देना है और बहुत ही जेंटली तरीके से इस तरीके से Hand Pollination करना है। ये पूरी प्रक्रिया जो है दोस्तों जनरली जो है वो नेचुरली होती है बीज के द्वारा, लेकिन अभी मेरे टेरेस पे जो है वो फ्लावरिंग प्लांट की कमी है, इस वजह से बटरफ्लाइज, बीज आदि अट्रैक्ट नहीं हो पा रही हैं। तो मैंने सोचा एक बार Hand Pollination करके देखता हूँ क्या रिज़ल्ट आता है। तो ये थी दोस्तों Hand Pollination के ऊपर मेरी डिटेल video. कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको ये video कैसी लगी और मैं इसके अपडेट्स भी आपको देता रहूँगा। देखते रहिए terrace Gardeners.